तो आज किसे वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों कि हम यहां जब भी कोई भी ऑनलाइन फॉम अपलाई करते हैं चाहे मॉबाइल से करें या फिर पीसी से जिनके पास पीसी नहीं है लैपटाप नहीं है वह ऐसे में यहां पर उनकी डाकुमेंट साइज को कम करना रिसा आपको प्लोड कर सकते हैं और उसे तो इसके लिए आपको अपने ब्राउजर में आना दोस्तों और आपको सर्च कर देना है जेपीजी रिसाइजर जैसे यहां पर पहला लिंक मिल जाता है दोस्तों काफी बहतरीन आपली के जो है इमेज को अर्जेस्ट करता है reduceimage.com करके यह साइट है तो इस पर आप क्लिक कर लिजिएगा इस पर जैसे आप क्लिक कर लिएगे दोस्तों देखी इस तरीके से जो है आपका यहां पर पेज ओपन हो जाएगा तो इस तरीके से पेज ओपन हो जाने के बाद आप इसमें देखिए सबसे पहले आएंगे select image option में यहां पर आ करके आपने जहां पर भी अपना image रखा है अपने image को select कर ले image देखिए इस तरीके से select जैसे आप कर लेंगे तो यहां पर उपर की तरफ थोड़ा से scroll करते हुए आएंगे आप देखिए यहां पर choose new size and format यहां पर आप उसकी चौड़ाई कितना रखना चाहते हैं हाइट कितना रखना चाहते हैं वह यहां आप आ करके उसके जो है number डाल करके आपको उसे यहां पर resolution देखिए यहां पर dpi दिया गया है तो सबसे पहले आपको कहतना अगर a4 size में दोस्तों आपको रखना है तो आपको a4 size में रखने के लिए से आपको मालूम नहीं है कि a4 size का हमारा अगर यहां पर हम आएंगे percentage में तो देखिए सबसे पह रखना चाहते हैं उस पर आपको किलिक कर देना और यहां पर मैं centimeter में रखना चाहता हूं तो सेंटी मीटर पर किलिक कर देता हूं और यहां से मुझे a4 size format में अपने डाकुमेंट को सेब कर लेना है क्योंकि mobile से हम फोटों खीचते हैं तो उसकी size जो है यह दोस्तों देखि यहां पर हमने फिर से गूगल किया a4 size in centimeter लिखा उसके बाद उपर करते जाएंगे देखिए यहां पर a4 का paper है और यहां पर देखिए अगर उसका mm में देखिए कि आपको 210 गुटे 277 भी लिखना होगा आपने यहां पर centimeter सेलेक्ट किया तो centimeter में आपको 21 गुडे 29.7 आपक आप देखिए यहां पर 72 DPI लिखा हुआ है इस पर हम क्लिक करके दोस्तों इस पर आप 200 DPI रखना चाते हैं या फिर 300 DPI रखना चाते हैं इस तरहीं के से लिख दीजिए ठीक अब DPI लिख देने के बाद दोस्तों आप यहां आएंगे थोड़ा नीचे और यहां आप देख इसलिए यहां पर आप 30 करके उसके दोस्तों आएंगे थेखिए हमारा इमेज बनके आ चुका है और यहां वारी साइज 348 KB की बन चुकी है तो इहां पर हमेंवेेज को कम कर लेना है तो यहां पर हम पर सेंटेज कम कर देगे percentage यहाँ पर हम कर देंगे 40% उसके बाद फिर से हम यहाँ पर resize image पर click कर देंगे इस बार देखते हैं दोस्तों यहाँ पर हमारा 92KB का बाद चुका फाइल इस तरीके से हम percentage कम करते जाएंगे तो हमारा image यहाँ पर KB कम होता चला जाएगा जब आपका यहाँ पर KB adjust हो जाए उसके बाद download image पर click कर दीजिएगा आपकी image यहाँ पर download हो जाएगी इससे आप open करके देखेंगे तो आपकी image जो है इस तरीके से यहाँ पर save हो करके आ जाती काफी अच्छी quality भी रहती दोस्तों ऐसा भी नहीं कि यहाँ पर आपकी जो है numbers वगेरा जो है यहाँ पर blur हो जाते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं serial number वगेरा आप देख सेते हैं काफी तरीके से view हो रहे हैं इस image में और यहीं पर अगर आप अपना photo का size adjust करना चाहते हैं passport size का भी photo बनाने में काफी दिकत होती है तो आपको क्या करना है अपना photo सबसे पहले select कर लेना है photo की size यहाँ पर देख रहे हैं को mobile से खीचते हैं तो काफी ज़्यादा size भी रहती है और उसकी जो actual चौडाई और लंबाई रहती है वो यहाँ पर अरजश नहीं हो पाती है तो photo को भी resize करने के लिए आपको photo को ला लेना है यहां से select करके उसके बाद देखें यहाँ पर आपको द्यान देना है जैसा हमने यहाँ पर लिखा है सिर्फ आपको ऐसा ही लिख देना है साड़े तीन, साड़े चार, चावडाई साड़े तीन रहेगी हाइड साड़े चार, सेंटी मीटर यहाँ पर आप देखेंगा सेंटी मीटर में आपको इसको कर लेना है और कर लेने के बाद 300 dpi करना है दोस्तों और उसके बाद यहाँ पर आना है आपको fit वाले option पर क्लिक कर देना है चाहिए document हमें तो अगर आप यहाँ के भी बढ़ाना चाहते हैं तो percentage बढ़ाएंगे तो के भी बढ़ जाएगी तो कुसी भी image को PDF में convert करने के लिए दोस्तों आपको jpg to PDF करके search कर देना है पहला ही link मिल जाएगा आपको jpg to PDF converter इस पर क्लिक कर दीजिएगा आप यहाँ पर आपको आकर के आपने जहाँ पर भी image रखा है उसे आपको यहाँ पर ला लेना है image को लाने के बाद यहाँ पर convert to PDF पर आपको क्लिक कर देना है और दीखे download PDF का option आचुका है इस पर क्लिक करके आप अपना जो है image को PDF में download कर लीजिए अब हम वहाँ पर upload कर सकेंगी तो आसा करतों दोस्तों यह चोड़ी से वीडियो क्लिक कापी helpful रही होगे अगर मन में कोई सवाल है थमसे comment करके पोज सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद नहीं हो तो लाइक किजिएगा पहली बार चैनल पर आए तो subscribe जरूर किजिएगा